Okay, so we have Sakhi, we have Jyotsna. So fixed income, when we talk about fixed income या जिसको डेट प्रोडक्ट भी बोलते हैं, lot of people uh, आज इंडिया में अगर हम बात करें तो नाइन्टी या ninety five percent people are definitely invested in uh, fixed income products और uh, it is a part of your investment strategy. Basically आप जैसे Equity में इन्वेस्ट करते हैं वैसे ही आपको फिक्स्ड इनकम में भी इन्वेस्ट करना उतना ही ज़रूरी है। As Money Matters fixed income की बात करते हैं, we also talk about, we have webinars on equity also, और डाइवर्सिफिकेशन आपका होना बहुत ज़रूरी है। आज आप देख रहे हैं Equity मार्केट्स में जो भी वॉलेटिलिटी पिछले आठ नौ महीने से चल रही है, so you just can not be only on equity या सिर्फ स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आपको साइड बाय साइड आपका एक फिक्स्ड इनकम पोर्टफोलियो भी क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। सो, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे and I start with my presentation. So शायद आप लोगों ने हमारे ये दो टीजर्स फेसबुक के देखे होंगे। We did a campaign on Facebook using these these two teasers teasers basically. Uh, first one is, is it ignorance that is causing thirty to fifty percent loss on the R O I that you are generating from bank F Ds? क्या आप thirty to fifty percent आज लॉस कर रहे हैं बैंक F Ds के ऊपर, इन स्पाइट ऑफ नोइंग कि उससे भी बेहतर ऑप्शंस है? So is it your ignorance? और दूसरा हमारे एक टीजर हमने रन किया था, या कोऑपरेटिव बैंक्स है जो बंद हो रहे हैं, आपके बैंक भी बंद हो रहे हैं, तो what options do you have to invest? Fixed deposit के अलावा किस अदर ऑप्शंस में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे basically. So just to brief you, when we talk about fixed income, हम दो चीजें चाहते हैं। एक तो रिटर्न्स, हमको गारंटीड रिटर्न्स मिले, हमको फिक्स्ड रिटर्न्स मिले, और एश्योरेंस, जहां पे भी हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें हमको एश्योरेंस हो कि हमको ये डेट पे ये इंटरेस्ट हमको मिले और ये डेट पे हमको ये मैच्योरिटी मिले। We don't want to be in limbo. ऐसा ना हो कि हमने फिक्स्ड रिटर्न प्रोडक्ट में भी इन्वेस्ट कर दिया और हमको पता नहीं है कि उसका इंटरेस्ट uh, कभी आएगा और वो मैच्योरिटी कभी आएगी। So these two things will primary look कि एक तो ASSURED रिटर्न्स मतलब गारंटेड रिटर्न्स और सिक्योरिटी। सो फिक्स्ड इनकम के बारे में हम बात करते हैं तो ये दो चीजें बहुत जरूरी है। प्राइमरीली फिक्स्ड इनकम की हम बात करें तो ये पांच एवेन्यूज है जो सबको पता है। I am sure आप या आपके फैमिली मेंबर्स, आपके uh, uh, मम्मी पापा या जो भी आपकी फैमिली में कहीं ना कहीं बैंक FDs में है, पोस्ट ऑफिस में इन्वेस्टेड है, कंपनी डिपॉजिट्स में इन्वेस्टेड है, एल आई सी जो सबसे पुराना Investment इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है, पी पी एफ में। So when we talk about fixed income, ये पांच चीजें तो डेफिनेटली हमारे पोर्टफोलियो में होती है। इसके अलावा हमारे पास क्या ऑप्शंस है या क्या ऑप्शन हो सकता है उसके बारे में आज हम बात करेंगे।
I hope I am able to add some value to you. आज आप हमारे साथ जुड़े हैं उसके लिए। Here we have shared basically एक चार्ट शेयर किया है फाइनेंशियल एसेट्स का। आज अगर एक कॉमन इंडियन उसके पास सौ रुपया है तो वो कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है? Sakhi is saying voice is breaking. Okay, I just recheck on that. Am I audible now, Sakhi? Is it okay now? Okay, okay, thank you. So uh, as I was saying कि uh, एक कॉमन इंडियन कहाँ पे इन्वेस्ट करता है, we have just tried to get a data uh, कि आज अगर आपके पास सौ रुपया है तो where do you invest. So basically data से यही फिगर हमारे सामने आई है कि fifty-five to fifty-six percent अगर सौ रुपया है आपके पास तो छप्पन परसेंट आपका बैंक डिपॉजिट्स में पैसा जा रहा है, तेईस परसेंट आप लाइफ Insurance में, लाइफ Insurance फंड्स में, यूलिप हो सकता है या एंडोमेंट प्लान हो सकता है, उसमें जा रहा है। thirteen percent is the cash component in your, जो आप कैश आपके पास रख रहे हैं, और लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट आपका Mutual funds में जा रहा है। तो as Money Matters I would like to say here कि हम लोग एक मिशन पे हैं कि आज बैंक FDs के अलावा we have better options, फिर भी लोग बैंक FDs में इतना क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं। So we are on a mission to bring this awareness among Indians की बैंक FDs के ऊपर भी कुछ प्रोडक्ट्स है जिसके बारे में आपको सोचना चाहिए या देखना चाहिए। सो, आज उसी एक प्रोडक्ट के बारे में हम बात करेंगे। So today we are gonna typically talk about secured bonds. आप में से बहुत लोगों ने शायद इसके बारे में सुना है, uh, आप जानते भी होंगे, बट इन्वेस्ट कितने लोग करते हैं मैं जानना चाहता हूँ। Any one of you who is with us on this webinar, आप में से कितने लोगों ने सिक्योर्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किया है? If you have invested in secured bonds, please type yes in the chat box. So I would like to know from Anupam ji, Jyotsna ma'am, Mukul sir, Prerna ma'am, Parth ji, Sakhi, Sunil sir. So any one of you has invested in bonds? आप में से कोई भी बॉन्ड्स में, सिक्योर्ड बॉन्ड्स में आज की तारीख में इन्वेस्टेड है? If you could just type yes. Okay, Jyotsna ma'am is saying no. And no and yes. Okay. I <laughs> no no issues. Uh, Sunil sir बोल रहे हैं not yet. Okay, okay. So I am sure आपने बॉन्ड्स के बारे में सुना जरूर होगा, बट uh, हमने ये देखा है, we we deal with lot of our clients and in spite of that people knowing about bonds, bonds के बारे में पता बहुत लोगों को है, but when it comes to investing in bonds, uh, जो ईज बैंक एफडी में है वो बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने में आज की तारीख में प्रॉब्लम नहीं है या वो अवेयरनेस नहीं है, तो लोग कुछ uh, झिझकते हैं to make investments in bonds. आज हम उसी को एड्रेस करेंगे in this webinar. So Why secured bonds is what I'll first brief you about. Uh, when we compare bonds and fixed deposits, because fixed deposits जैसे मैंने आपको दिखाया है पिछले चार्ट में, sixty percent of your funds are typically invested in fixed deposits. मैं ये नहीं कहता हूँ कि fixed deposits में invest मत कीजिए, डेफिनेटली आपके इमरजेंसी फंड्स फिक्स्ड डिपॉजिट में होने चाहिए, but beyond that when you know कि आपका कोई गोल है या आप टेन्योर जानते हैं, आपको छह महीने पैसे लगने वाले हैं या एक साल में लगने वाले हैं या दो साल में लगने वाले हैं, तो definitely you can look at the option of secured bonds. तो यहाँ पे हमने एक सेवन पैरामीटर्स लिस्ट डाउन किए हैं कि जिसमें हम बॉन्ड्स और फिक्स्ड डिपॉजिट्स को कंपेयर करना चाहते हैं। On my left hand side basically we have three parameters, that is liquidity, taxation and interest. ये तीन पैरामीटर्स को अगर हम देखें तो bonds and fixed deposits are are at par, I would say, मतलब दोनों सेम uh, इस पे है। लिक्विडिटी अगर देखें तो डेफिनेटली सिक्योर्ड बॉन्ड्स में लिक्विडिटी है, जैसे कि फिक्स्ड डिपॉजिट्स में आप कभी भी तोड़ सकते हो और पैसा निकाल सकते हैं। टैक्सेशन की अगर हम बात करें तो bonds, the interest which you receive on bonds and on fixed deposits both are taxable as per your tax slab. जो भी टैक्स स्लैब में आप uh, है, टेन परसेंट हो या ट्वेंटी परसेंट हो या थर्टी परसेंट हो, उसी टैक्स स्लैब के हिसाब से आपके इंटरेस्ट को टैक्स किया जाएगा। Interest pay out, when I talk about interest, I am talking about interest payout. Uh, bonds और फिक्स्ड डिपॉजिट्स में आपको मंथली ऑप्शंस है, क्वार्टरली ऑप्शंस है, हाफ ईयरली ऑप्शंस है, एनुअल ऑप्शंस है, cumulative. So all these option, in all these three parameters, liquidity, taxation and interest, bonds and fixed deposits are are at par. But हम ये दूसरे जो चार पैरामीटर्स है, safety, T D S, credit rating और रिटर्न्स, अगर इन चारों की हम बात कर, करेंगे तो definitely secured bonds are one step ahead. I take them one by one basically. When we talk about safety, जैसे मैंने कहा सिक्योर्ड बॉन्ड्स की हम बात करें तो definitely there is a security and there is a collateral security which the institution, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन उस बॉन्ड्स को इशू कर रही है, so there is a collateral security which is given as against those bonds. और अगर वो इंस्टीट्यूशन कुछ कुछ होता है तो वो सिक्योरिटी को बेच के आपके पैसे, बॉन्ड होल्डर्स के पैसे वापस किए जाते हैं। But when we talk about fixed deposits, I don't know आप कितने लोगों को ये पता है आप में से, but fixed deposits are categorized as unsecured loans. Yes, unsecured loans, bank के बुक्स में उनको अनसिक्योर्ड लोन्स करके कैटेगराइज किया जाता है। And you will be the last person, अगर उस बैंक को कुछ होता है तो अनसिक्योर्ड लोन सबसे एंड में पेमेंट किया जाता है। So in terms of safety, hundred percent secured bonds are one notch ahead.
When we talk about T D S, अगर हम टी डी एस के बारे में बात करेंगे तो there is no T D S deduction in terms of bonds. आपका डीमैट अकाउंट अगर हो तो आपका कोई भी टी डी एस डिडक्शन नहीं होता है। In case of fixed deposits आपका टी डी एस डिडक्शन होता है। So bonds are definitely one notch ahead. आपका जो भी पैसा है, इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, वो आपको पूरी तरह से मिलेगा। There will be no T D S deduction. Definitely जो भी इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, that will be, you will pay tax at the time of your filing of your return. बहुत सीनियर सिटीजन्स को वो इशू होता है कि बैंक्स उनका टी डी एस डिडक्ट करते हैं जो टैक्स स्लैब्स में नहीं होते। So bonds is a better option for that for sure. Credit rating, when we talk about credit rating, there is no third party credit rating agency जो bonds को, जो सॉरी फिक्स्ड डिपॉजिट्स को रेट करे। जो भी आप आप you go on the face value of that institution. आप एस बी आई में जब भी बैंक एफ डी कर रहे हैं तो you look at the institution. आप कोई भी बैंक में या कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में आप एफ डी कर रहे हैं तो you look at that institution. But in terms of bonds there is a third party credit agency, जैसे कि क्रिसिल है या केयर है, जो इन बॉन्ड्स को रेट करती है। So somebody is there who is monitoring, who is analysing कि ये बॉन्ड्स आपके लिए सही है या नहीं। तो I don't say कि सिर्फ क्रेडिट रेटिंग देख के ही आपको उस बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, but definitely uh, it is one parameter which we look at when we uh, suggest any uh, bonds for people to invest. So एक क्रेडिट uh, रेटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जहां जो फिक्स्ड डिपॉजिट्स में अवेलेबल नहीं है। रिटर्न्स डेफिनेटली, uh, जैसे कि मैंने पहले भी कहा या हमारे टीजर में हम बात करते हैं कि in terms of returns bonds में आपको थर्टी टू फिफ्टी परसेंट ज्यादा रिटर्न्स मिल सकते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट्स से। सो, अगर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट्स में आज जो भी फाइव या सिक्स परसेंट रिटर्न्स मिल रहे हैं, बॉन्ड्स में definitely thirty to fifty percent more returns you can get in bonds. I will share a live illustration with you. आगे मैं आपको एक इलस्ट्रेशन बताऊंगा इसके बारे में। Prerna, I will definitely come to your questions. ये सेशन uh, होने के बाद I will answer all the queries if you have. तो this is just a illustration, small illustration. हमने uh, एक एग्जांपल लिया है कि अगर आपके पास दस लाख रुपए हैं और आप शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करते हैं बॉन्ड या एफ डी में, लॉन्ग टर्म में या मीडियम टर्म में इन्वेस्ट करते हैं, तो we have taken a duration of one year, five year and ten years.
So clearly आप देख सकते हैं कि F D में आपको वन ईयर में जहां पे five point five percent return है, वहां पे बॉन्ड्स में आपको seven seven and half percent return मिल सकता है। So more than thirty percent return ज्यादा आपको वन ईयर टेन्योर में मिल सकता है। सिमिलरली अगर आप मीडियम टर्म की बात करें तो F D में आज आपके रिटर्न सिक्स परसेंट है लगभग, जहां जहां की बॉन्ड्स में आपको eight eight and half percent मिल सकते हैं। So forty percent better return than bank F D. और अगर आप लॉन्गर टेन्योर में जाए, लॉन्गर होराइजन की बात करें, सो F D में जहां पे आपको छः साढ़े छः टका आज मिल रहा है, I am talking about good banks, cooperative bank में probably will get half percent more, but फिर भी बॉन्ड्स में आपको nine nine and half percent return मिल सकता है। So with ten year horizon you can see F D में जहां पे आपको दस साल में साढ़े छह लाख रुपया मिल रहा है, बॉन्ड्स में you can make nine lakh fifty thousand interest. This is just the interest we are talking. So apart from the safety, apart from the rating agencies, interest, uh, better return is definitely what we look at when we are talking about uh, secured bond. So uh, I'm sure ये स्लाइड देखने के बाद या इसके पहले वाली स्लाइड देखने के बाद uh, इतना तो मैं uh, आपको कन्विंस कर पाया हूँ कि secured bonds is one option that you should look at, जो आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। बॉन्ड्स uh, मैं ऐसा नहीं कहता हूँ आज आपके बैंक F D में जितना भी पैसा है आप निकाल के पूरा बॉन्ड्स में डाल दीजिए, but yes slowly and surely emergency fund छोड़ के बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना प्लीज uh, चालू कीजिए या start looking at options bonds में है। मैं कुछ ऑफरिंग्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। uh, उसके पहले this are just two figures, bond markets कितना बड़ा है उसके बारे में आपको एक ग्लिम्स देने के लिए। So here we are talking about the global markets. आज ग्लोबल Stock Market या Equity मार्केट का मार्केट कैप हम जिसे बोलते हैं वो हम देख बात करें तो today currently it is at hundred and seventeen trillion U S dollars. Yes, जो आपको ब्लू में फिगर दिख रही है वो hundred and seventeen trillion U S dollars वो ग्लोबल मार्केट कैप है Equity मार्केट्स की। और जो three thirty trillion U S dollars है वो फिगर है फिक्स्ड इनकम या बॉन्ड्स की ग्लोबल मार्केट कैप। सो आज globally bond market is three times bigger than the equity markets. India में ये सिचुएशन थोड़ी अलग है। इंडिया में हमारी मार्केट uh, कैप लगभग three three point five trillion U S dollars है और बॉन्ड मार्केट लगभग टू ट्रिलियन डॉलर्स है। तो इंडिया मार्केट धीरे धीरे मैच्योर कर रहा है, but I am sure in the next five years will be much bigger. जो बॉन्ड मार्केट इंडिया की है वो लगभग anywhere between seven to ten trillion U S dollars पहुंच जाएंगे अगले पांच साल में। इसका मेन कारण ये है कि the bond markets या जो होलसेल बॉन्ड्स में जिसके बारे में बात कर रहा हूँ वो it was restricted to only the institutions या एच एन आई क्लाइंट्स, लेकिन R B I और SEBI is trying to now get the retail investors also in not only the state government guaranteed bonds, the private bonds, लेकिन G-Secs में भी आज अगर आपने देखा होगा तो G-Secs में भी डायरेक्ट रिटेल अकाउंट्स आप ओपन करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। So in the next five years, lot of money is going to flow from uh, fixed deposits uh, to bonds, and uh, I want you to be one of them. मैं चाहता हूँ कि आप बैंक uh, F D में हमेशा कहता हूँ is a loss making proposition. आप इन्फ्लेशन से भी कम कमा रहे हैं, uh, so take that step and uh, start your journey from fixed deposits uh, to bond markets. So uh, this is this is why we are here today. Uh, uh, हमने एक साल पहले ये सर्विस चालू की है, एमफिना। It is basically Money Matters fixed income advisory desk. तो when we started talking about bonds, लोगों के साथ बात करना शुरुआत की थी हमने लगभग एक साल पहले, तो we realize कि लोगों को पता है कहीं ना कहीं बॉन्ड्स के बारे में जानकारी है, थोड़ा बहुत जानते हैं क्या होता है, बट वो स्टेप नहीं ले रहे। They need that hand holding. So Money Matters advisory जो एमफिना हमने ये डेस्क बनाया है, that is for that hand holding. We want to handhold people to get from fixed deposits to uh, make their journey smooth from fixed deposits to bond markets, basically. So some features of Emfina, basically it is an advisory desk which we have come up with. Idea is कि आपको returns ज़्यादा हम दिला सके, secured returns दिला सके और reputed institutions में investments करके दिला सके। So thirty to fifty percent returns आप ज़्यादा बनाएं। Bonds में we have multiple options, मतलब you have no idea, आप thirty days से लेके forty years तक options आपको available है। So it depends on your tenure, your risk profile, uh, what amount you want to invest. आप thirty days से forty years तक के options choose कर सकते हैं। And Money Matters और एमफिना ये डेस्क उसी के लिए हमने बनाया है कि we help you in choosing the right bonds for you. So ideally we help people choose double A, triple A rated bonds and state government या central government guaranteed bonds only. हम लोग अगर वो क्लाइंट का एपेटाइट है रिस्क लेने का ज्यादा, तो ही हम उनको थोड़े रिस्कियर बॉन्ड जहाँ पे आपको रिटर्न्स दस ग्यारह टका मिल सकता है वो रेफर करते हैं। But ideally if you are a first timer या बॉन्ड्स में आप पहली बार इन्वेस्ट कर रहे हैं, so this is the right way to go कि आप पहले secured bonds, government guaranteed bonds में इन्वेस्ट करें, प्राइवेट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करें, जहां जैसे कि टाटा कैपिटल हो या एल एंड टी हो या महिंद्रा एंड महिंद्रा हो, so all blue chip companies के बॉन्ड्स हो उसमें इन्वेस्ट करें। रिटर्न्स या यील्ड्स यहाँ पे थोड़े कम मिलेंगे, but definitely more than your bank F D, but security is more important. जब हम फिक्स्ड इनकम uh, के बारे में बात करते हैं, so security of your principal is much more important. So this is the way forward to it.
Few current offerings जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, Rajasthan government guaranteed bond. So this is a government guaranteed bond. R B I का भी इसमें एक रोल रहता है where they the government has to maintain a separate account, escrow account for servicing of these bonds, and nine percent yield आपको क्यूमुलेटिव मिल रही है विद Investment. अगर आप चार लाख रुपए आज इन्वेस्ट करते हैं, four lakh nine thousand seven hundred to be precise, तो आपको लगभग ढाई साल में you get a maturity of five lakh rupees. So very good offering. आपका अगर एपेटाइट है और ढाई साल का आपका Investment होराइजन है तो this is one bond you should definitely look to invest. दूसरा बॉन्ड जो एक मैं शेयर करना चाहता हूँ तो H P C L Mittal Energy, this is also hundred percent secured bond, double A rated. इसका भी यील्ड लगभग साढ़े नौ टके के ऊपर है ढाई साल के लिए। uh, सिर्फ ये होलसेल बॉन्ड है, सो मिनिमम टिकट साइज उसका एक बॉन्ड दस लाख का बॉन्ड है। सिमिलर ऑप्शंस छोटे टिकट साइज में भी अवेलेबल है, बट होलसेल बॉन्ड्स में typically you get better yield and better return. तो ये दो, दो बॉन्ड्स हम लोग फिलहाल अभी क्लाइंट्स को ऑफर करते हैं। एज एम्फिना और as Money Matters, और और the entire idea is to help you choose the right bonds, come and invest in bonds और uh, पैसा ज्यादा ज्यादा पैसा बनाए। मतलब Equity मार्केट्स में भी आज आप इन्वेस्टेड है, डेफिनेटली uh, कोई भी fixed return product equity markets को बीट नहीं कर सकता। बट जैसे मैंने पहले ही कहा कि डाइवर्सिफिकेशन is important. आप आपके पास अगर आज सौ रुपए है तो आप cannot put all your hundred rupees in equity markets. You need to keep a balance uh, in that. So uh, some part based on your risk profile or your uh, goals, your investment horizons, आप कुछ पार्ट Equity में इन्वेस्ट करें, कुछ Real estate में करें और कुछ फिक्स्ड इनकम में करें, जहां bonds should be a major part of your portfolio is what we feel. Uh, why Money Matters और why Emfina? Uh, we have an in-house research team. हम लोग कंटिन्यूअसली मार्केट में रिसर्च करते रहते हैं, जो अपॉर्चुनिटीज अच्छे हैं वो हमारे क्लाइंट जो हमारे साथ जुड़े हैं उनको वो हम लोग भेजते रहते हैं, so they can invest in these bonds before giving them the opportunities. हम लोग उसका एक ड्यू डिलीजेंस करते हैं। सो, जो भी बॉन्ड्स हम आपको सजेस्ट करेंगे उसका एक ड्यू डिलीजेंस प्रोसेस हमारे एंड पे होता है। Proactively managed, so it is not only in buying the bonds but definitely we help our clients in selling the bonds. अगर कोई इमरजेंसी है, ये बॉन्ड्स बेसिकली ट्रेडेबल बॉन्ड्स होते हैं, they are all bonds which we suggest are tradable in the stock markets. So अगर आपको कोई भी इमरजेंसी है तो you can uh, sell these, we can help you sell these bonds in the stock markets and uh, get out uh, on a premature uh, date.
Ease of transactions, definitely जैसे मैंने कहा हैंड होल्डिंग होगा हमारे एंड से and you can transact uh, very easily. Uh, you just need a demat account. Uh, please note कि bonds आज की डेट में पहले फिजिकल uh, जैसे शेयर्स होते थे, फिजिकल बॉन्ड्स होते थे, now you need a demat account to buy bonds. Uh, without a demat account you cannot buy bonds, and all these are tradable bonds. So आपके once you pay the uh, amount to be paid to us, the bonds are transferred to your demat account uh, in a matter of two to three working days. So we assist you in the entire process. Uh, जैसे मैंने कहा, एक साल में we have transacted more than hundred crores in the fixed income in the secured bonds category and ninety-eight percent client satisfaction. Uh, we help you choose आपके टेन्योर के हिसाब से, आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से बॉन्ड्स चूज करने के लिए आपको ऑप्शंस भेजते हैं and once you confirm that, once you make the payments for it, bonds आपके अकाउंट में आ जाते हैं। So for this advisory desk, we are charging a one time, this is only a one time upfront fee that we charge, one four nine nine to be associated. Uh, you'll you be, become a part of our uh, WhatsApp broadcast group, और जो भी अच्छे offerings है, जो भी research team हमारे offerings लाती है, वो आपको भेजे जाते हैं। So this is a one time one four nine nine what we charge. All for exclusive offer for all those who have registered for this webinar, who are who are with us today uh, for the next twenty minutes. It is four nine nine. If you pay in the next twenty minutes, uh, uh, Charmi or uh, Xerxes, I would request you, आप chat box में हमारा link share करें, जहां से uh, if people who are wanting to register can register for this and make the payment. आप chat box में please हमारा registration form का link share कीजिए। So if you pay uh, four triple nine, uh, four double nine, uh, you will be a part of our uh, advisory group, and we'll uh, keep on sharing with the options available in secured bonds. Yeah, thank you so much. Uh, so this is our registration form. I'll just uh, open the form for you. आपको, I hope you are able to see this uh, form. So this is a M F I N A basic registration form. You just have to uh, open it and Google Sheet, जहाँ पे you put in your basic details, mail I D, your phone number and your contact number. If you have a demat account, you can mention it. अगर आपके पास demat account नहीं है, we can help you open a demat account. Uh, expected investment amount, आप क्या invest करना चाहते हैं, and uh, if you are okay with receiving our WhatsApp messages. So once you fill this form, you will get a link from our end, uh, आपके mail I D में, registered mail I D में, and you need to make the payment uh, of uh, four double nine to be a part of our group.
Yes. So uh, covered the basic uh, uh, things which we wanted to talk about secured bonds. Uh, thank you so much for giving twenty minutes. जैसे मैंने promise किया था, we try and finish our webinar in twenty minutes and keeping your uh, time schedule in mind. And uh, uh, I hope I, I could add some value to you. Uh, this is an exclusive uh, desk which we have opened for all our clients with a minimum uh, investment of four double nine for you. And आप register करते हैं अगर अभी तो uh, get that uh, notification, and from tomorrow we can start sending you whatever uh, requirement is there from your end, या जो भी अच्छे offerings हमारे पास आते हैं we can send you that. So
Sir, एक क्वेश्चन था, if you can hear me.
sure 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 I'll I'll take
ये जब शॉर्ट टर्म लोन बॉन्ड बताया आपने थर्टी डेज से लेकर, तो thirty days से लेकर जो रहता है उसमें क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रहता है?
right
समटाइम मेरे पास है ना बहुत अच्छे अमाउंट्स आ जाते हैं, एक सवा करोड़ रुपए पड़ा रहता है bank
okay. So uh, I'll just I'll share I'll share a live example. Uh, हम लोग ट्रेजरी मैनेजमेंट भी करते हैं कुछ बिजनेस uh, uh, जो बिजनेस में लोग हैं उनके लिए, और uh, पिछले महीने ही एक हमारे एक क्लाइंट है जो he is a developer basically, और उनको एक पाँच करोड़ रुपया इन्वेस्ट करना था uh, तीन महीने के लिए। So we could give him option of Britannia. Britannia के शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स अवेलेबल थे जो अक्टूबर uh, में जिसकी मैच्योरिटी थी, और लगभग five point seven five to six percent interest rate पे उनको हम बॉन्ड दिला सके। So five crore amount was locked for uh, three months with six percent, close to six percent yield.
per annum,
और Britannia, which is a triple, only for three months,
per annum, this is per annum for three month, only for three month he is getting five percentage.
five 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 point five to six percent yield. So
This is five point five percent per annum or for three months?
that is per annum. That is per annum, of course.
Okay, that's what I've said.
Yes, that is per annum. So आज अगर ये F D में आप पैसा डालेंगे तो you will probably get uh, दो से ढाई टका या तीन टका मिलेगा, But uh, यहाँ पे सिक्योरिटी भी आपको मिल रही है और definitely double the return than a bank F D.
Three to four percent, three percentage.
Again जैसे मैंने कहा ये ट्रेडेबल बॉन्ड्स होते हैं, सो uh, अगर आपको तीन महीने भी नहीं रुकना है, दो महीने में भी लिक्विडेट करना है, तो you can sell these bonds in the open market and get your money at the earliest.
और उसमें बिड एंड आस्क में प्रॉब्लम नहीं होता sir?
Bid and ask में प्रॉब्लम होता है, इसके लिए थोड़ा बहुत रेट डिफरेंस होता है, प्रॉब्ली रिटर्न आपका कम हो जाएगा उसके उस केस में, क्योंकि अगर आप सारे बॉन्ड्स एक साथ बेचने जाएंगे तो आपका रिटर्न्स कम हो जाएगा। But in our case we also have financial institutions with us जो ऑफ मार्केट आपसे ये बॉन्ड्स खरीद सकते हैं।
हम्म अदरवाइज का मैंने देखा जनरली बिड एंड आस्क में बहुत फर्क रहता है, तो जो हम लोग ने कमाया वो सिर्फ बिड आस्क में ही चले जाएगा पैसा।
बहुत फर्क होता है आज में जाते। So we help you in getting the bonds off market भी आप इसको बेचने में हम आपकी मदद करते हैं। फिर financial institutions buy at a better rate than the market, so that is where Money Matterz has a edge कि we help you selling those bonds with financial institutions also. लेकिन ये हर टाइम नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि we talk with our financial institutions और अगर कोई रेडी है तो वो बॉन्ड्स अच्छे बॉन्ड्स है तो वो डेफिनेटली आपसे बाय कर सकते हैं। But it is it makes sense कि अगर आपको पता हो कि तीन महीना का अगर टेन्योर है तो तीन महीने के मैच्योरिटी के ही बॉन्ड्स ले। अगर ट्रेड करने में जाएंगे तो जो भी रिटर्न या जो भी यील्ड आप एक्सपेक्ट करते हैं वो कम ज्यादा हो सकता है।
Okay okay And what about this double A bond? And this is better uh, returns, but it's not secured as written.
नहीं, टिपिकली डबल ए या ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स हम लोग सजेस्ट करते हैं और it is not only the rating that we see, it is very important कि आप कंपनी देखिए, प्रमोटर्स देखिए, क्या मैनेजमेंट है। सो आइडियली हम टाटा ग्रुप या Mahindra and Mahindra group, L and T group, Muthoot group where जहाँ पे gold सिक्योरिटी है, सो ऐसे ही बॉन्ड्स हम प्रेफर करते हैं और सजेस्ट करते हैं। So apart from the rating is it is very important कि आप वो कंपनी के प्रोफाइल uh, को भी देखें, थोड़ा मैनेजमेंट को देखें और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स के केस में we ensure कि उनका लिक्विडिटी uh, थोड़ा बैलेंस शीट्स उनका स्टडी करके उनके कैश uh, एसेट्स या लिक्विडिटी रेशियोज भी स्टडी करें।
Hmm The reason क्या है, मैं I am come across I think one month ago one person, वो मुझे इलेवन परसेंट और ट्वेल्व परसेंट या थर्टीन परसेंट, ये तीन का तीन परसेंटेज का कुछ बताया था बॉन्ड उन्होंने कुछ।
हम्म अच्छा,
And my requirement was to collaterate with my trading, तो मैंने कुछ किया नहीं उस टाइम पे।
okay okay. तो
कोलेटरल हो सकता है इसके अंदर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म?
हाँ, मतलब जो भी double A triple A rated bonds है, दे they can be, मतलब सिक्योरिटी के कोलैटरल सिक्योरिटी के हिसाब से आप दे सकते हैं, but it again depends on the broker, क्योंकि हर ब्रोकर अपनी एक लिस्ट uh, होती है जो जिसके हिसाब से ही वो जाते हैं। तो कुछ बॉन्ड्स uh, अगर आपके ब्रोकर के पास वो uh, उनके लिस्ट में है तो उसके अगेंस्ट आपको सिक्योरिटी के अगेंस्ट आप uh, मतलब प्लेज कर सकते हैं उसको।
ओके
बट आप जो इलेवन या ट्वेल्व परसेंट बॉन्ड्स की बात करते हैं, probably they are high risk high return bonds और डेफिनेटली मार्केट्स में ऐसे भी बॉन्ड्स अवेलेबल है जो आज प्रॉब्ली माइक्रो फाइनेंस कंपनीज या एन बी एफ सीज लेके आ रहे हैं, but they are they are riskier bonds is what we call them, and हम लोग टिपिकली वो सजेस्ट नहीं करते हैं हमारे क्लाइंट्स।
ओके सर, और इसका मंथली रिटर्न मिल सकता है थर्ड थ्री परसेंट क्वार्टरली और?
Thank you. Ideally private bonds ये होते हैं तो ऑन मैच्योरिटी ही होता है, हाफ ईयरली या एनुअल रिटर्न्स होते हैं, सो टिपिकली ऑन मैच्योरिटी ही आपको इसका इंटरेस्ट मिलेगा।
ओके
Okay, thank you so much. Uh, I think we had one or two questions which I had missed. Uh, Prerna Bedkar uh, ने question पूछा, is there a minimum lock-in period? No, Prerna, there is no lock-in for any of the bonds. Uh, आप कभी भी ये मार्केट में सेल कर सकते हैं। These all, as I said, these are all tradable bonds. आप N S E या B S E पे ये बॉन्ड्स सेल कर सकते हैं। और ओनली थिंग is कि जब भी आप मार्केट में सेल करने जाएं तो प्रॉबेबली जो भी यील्ड हमने कैलकुलेट किया है वो प्रॉबेबली कम ज्यादा हो सकता है depending on the market scenario. इसके लिए it is very important कि आपके टेन्योर के हिसाब से ही आप मैच्योरिटी चूज करें। Unless there is a emergency, uh, you should not go for selling in the markets, but there is no lock-in period for any of the bonds which we are talking about. I hope uh, I have answered your question, Prerna. Jyotsna ma'am का भी वही क्वेश्चन था। I I I hope I have answered that. Any other questions in bonds? I am uh, I will be more than happy to uh, answer you. कोई भी आपको secured bonds के बारे में questions हो तो please do come up. Uh, we want to really uh, help people uh, earn more money, ज़्यादा returns कमा सकते हैं. By being in bank deposits में, bank F Ds में आज अगर आपने invest किया है तो you are in a loss making proposition, क्योंकि आज inflation ही seven percent है और आप अगर आज पाँच छः टके पे बैंक डिपॉजिट्स में अगर आपने पैसा रखा है तो you are actually losing money. So bonds में please look at secured bonds options, और बहुत अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल है एंड छोटे अमाउंट से ट्राई कीजिए, but definitely you you should start your journey from fixed deposits to bond markets. Yes, any other questions? Uh, Suresh sir, Mohan sir, any questions? Parth, Mukul sir, Anoop sir, uh, any questions? अगर कोई specific question हो आपको bonds के बारे में, I will be more than happy. Okay, Anoop sir के questions है, can we park emergency funds in bonds? Okay, so emergency funds आप पार्क कर सकते हैं, लेकिन मैंने जैसे कहा कि uh, आपको इमरजेंसी फंड्स अगर आप मार्केट में बेचने जाएंगे तो जो यील्ड आपने एक्सपेक्ट किया था वो यील्ड आपको शायद नहीं मिले। ऐसा भी हो सकता है कि आपको एक्सपेक्टेशन से ज्यादा यील्ड मिले या कम यील्ड मिले। So we don't advise emergency funds to be parked in secured bonds. Emergency funds जो भी आपके तीन महीने के या छह महीने के इमरजेंसी फंड्स आपको लगते हैं, keep it in bank deposits, that is a better option.
जो इन्वेस्टमेंट्स का टेन्योर आप डिफाइन कर सकते हैं कि ये पैसा आपको छह महीने में लगना है, after six months you are planning to go on a vacation, आप छह एक साल के बाद आपको आपके चिल्ड्रंस एजुकेशन के लिए कोई फंड लगने वाला है, डेफिनेटली वो अमाउंट आपको फीस भरनी है, you are you are planning for international vacation after two years, जहाँ पे Equity में आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो। आइडियली एज MoneyMatterz हम क्लाइंट्स को हमेशा एडवाइस करते हैं कि Equity इन्वेस्टमेंट्स लॉन्ग टर्म आप जो करते हो तो मिनिमम पांच साल का होराइजन रखे। So ideally six months to five years horizon के अंडर जो भी आपके गोल्स है जिसमें आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, so bonds, secured bonds is a very good option, you should look at that. Equities हम तभी सजेस्ट करते हैं पांच साल से ज्यादा आपका Investment होराइजन हो, so five years, seven years, ten years is ideally very good investment horizon for equity markets. लेकिन उसके नीचे आपके जो मिड टर्म या शॉर्ट टर्म गोल्स है उसके लिए bonds can be a very good option which you should look at. Anoop sir का क्वेश्चन है, can we collateral bonds? If I understand your question right sir, bonds के अगेंस्ट आपको बैंक्स ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देती है। With the bonds which we are talking about, definitely double A, triple A rated bonds के against banks give you uh, O D facility. Uh, state government guaranteed bonds या perpetual bonds जो P S U bonds banks के होते हैं उसके against भी आपको overdraft facility मिल सकती है। So lot of business people clients who we have, वो ये करते हैं कि उनके पैसे bonds में पार्क करते हैं और उसके against ही वो बैंक uh, से ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी लेते हैं। So ideally they earn good returns on their investment also and short term overdraft facility use करके वो क्लोज कर देते हैं। Mukul sir, suggest bonds for short term six months to one year which can give twelve to fifteen percent return. Sir, six months to one year के इसमें ट्वेल्व परसेंट रिटर्न देने वाले बॉन्ड्स है जैसे मैंने कहा, बट हाई रिस्क बॉन्ड्स हो जाते हैं जो हम लोग प्रमोट नहीं करते हैं। माइक्रो फाइनेंस कंपनीज के या एनबीएफसी, छोटे एनबीएफसी के बॉन्ड्स होते हैं जो ग्यारह बारह टक्का रिटर्न्स देते हैं, but that we don't suggest because company की साइज या मार्केट कैप ही इतना छोटा है आज कि अगर कुछ भी uh, उनका इश्यूज हो जाए तो पीपल will be, लोग अटक जाएंगे। Principal, our our basic interest is to ensure कि लोगों का प्रिंसिपल सिक्योर्ड रहे और उनको उनका प्रिंसिपल टाइम पे मिले। सो बारह से पंद्रह टक्का रिटर्न्स वाले शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स है मार्केट्स में, but we don't suggest such bonds sir. Our office, sir, after this webinar our team will get in touch with you. हम आपको डेफिनेटली व्हाट्सअप करेंगे हमारा office address. We are in Thane and Navi Mumbai. Poona में भी हमारा ब्रांच है। Internationally we have office in Dubai. So even N R Is can invest in the state government guaranteed bonds or the secured bonds which we are talking about. A lot of our N R I uh, clients invest in uh, such bonds. And uh, after this presentation, my team will get in touch with you. आपका कोई भी सवाल हो, any doubts you have, uh, any specific uh, questions you have, you can definitely uh, speak to our team.
Um, Anup sir, I hope I have understood. So we are in Thane. Basically, our head office is in Thane, Mumbai. Mm. Any, any further questions? Okay. Thank you so much for your time, and uh, I hope again I could add value. Uh, I'll be more than glad to speak to you individually. आप you are welcome to visit our office in Thane, and uh, Pune में भी अगर आप कोई है तो we have our branch office there. Pune में भी आप आ सकते हैं. And uh, once again, thank you for giving your uh, evening, Saturday evening time to us. Uh, once again, Amol Paranjpe from MoneyMatterz. Uh, have a, a good day. Thank you.